हालो प्रेंग्स मैं सती सरंजान आप सबका वेलकॉम करता हूँ अपने यूटूब चैनल पे दोस्तो आज के वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं पीपैप के बारे में पीपैप एक जो क्वालिटी के जो फाइब खोर टूल्स होते हैं उन में से एक होता है इसके बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं तो इसमें हम लोग बात करेंगे पीपैप के टिपनिशन के बारे में इसके बाद जो इसके 18 element होते हैं उसके बारे में बात करेंगे हम लोग इसके बाद जो submission warrant होता है जो 5 लेबल होते हैं उसके बारे में भी बात करेंगे हम लोग तो मैं आप लोग को पूरे अच्छे तरीके से समझाऊंगा तो वीडियो को एंट तक देखना आप लोग और जो लोग मेरे चैनल पे नए आया हैं वो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकरसन उनको मिलता रहे दोस्तो अब हम लग बात करते हैं पीपेप के बारे में पीपेप के डिपनीशन के बारे में दोस्तो पीपेप का फूल परम होता है पोडक्शन पार्ट एप्रूबल प्रोसेस जिसको की सिरीज अब डॉक्मेंट भी बोला जाता है पीपेप क्वालिटी के फाइब को टूल्स में से एक है पीपेप को इनिशली डेवलप किया गया था AIAG के द्वारा AIAG का मतलब है Automotive Industry Action Group इसके द्वारा डेवलप किया गया था 1993 में जो बीग थ्री कंपनिया है उनके मदद से इसको डेवलप किया गया था जो बीग थ्री होते हैं उनको बोला जाता है Ford Motor, Chris Lyres एंड General Motor ये तीन कंपनिया जो अमेरिकन कंपनिया है AIAG का फोर्थ भर्जन जो की जून 2006 को आया था जो की पीपेप का most recent भर्जन है पीपेप एक standardized process है जिसका की use automotive industry and aerospace industry में किया जाता है दोस्तो पीपेप जो होता है वो supplier के लिए होता है ना कि customer के लिए अब समझते है supplier और customer क्या होता है दोस्तो supplier का मतलब होता है जैसे आप किसी भी company में काम करते हैं आपकी company कुछ ना कुछ product किसी दूसरी company से खरिदती होगी तो वो company आपकी company का supplier होता है और आप उस company के customer होते हैं पीपेप जो है वो confidence अस्थापित करता है अपने component supplier में और उसके production process में दोस्तो पीपेप का एक definition भी होता है उसको समझते हैं हम लोग दोस्तो यह है इसके definition दोस्तो अब समझते हैं कि पीपेप का यूज कब किया जाता है पीपेप का यूज वैसे तो बहुत है लेकिन जो mainly है मैं तीन आप लोगों को बताने जा रहा हूँ जो तीन है जो पहला होता है कि जब भी कोई new product की development होती है तब पीपेप का यूज किया जाता है तब पीपेप के document बनाय जाते है जो दूसरा है जब कोई product और process में change होता है तब पीपेप के document बनाय जाते है तीसरा है जब कोई supplier and material में कोई change होता है तब पीपेप के document बनाय जाते है दोस्तों अब समझते हैं पीपेप से benefits क्या है जो पहला benefit है पीपेप help करता है design integrity को maintain करने में दूसरा है जो issue है उसको पहले ही identify करने और उसको solution करने में मदद करता है यह supplier को identify करता है कि उसको और develop करने की जहुरत है improve करता है overall product की quality और customer के satisfaction को supplier change करने में मदद करता है तो दोस्तों यह है इस पीपेप के benefits अब हम लोग बात करते हैं कि जो पीपेप के 5 submission level होते हैं उसके बारे में बात करते हैं फिर उसके बाद हम लोग जो इसके 18 element है उसके बारे में बात करेंगे दोस्तों जो पीपेप के 5 submission level होते हैं उनमें जो यह 18 element है उनको submit किया जाता है हर label में अलग-अलग document submit किया जाते हैं तो चलिए पहले submission label को समझ लेते हैं, फिर उसके बाद मैं आप लोगो एक chart के through भी समझाऊंगा कि पहले label में कौन सा document submit होता है, तो जो पहला label है, वो है, वो कहता है, part submission warranty and appearance approval report submitted to customer, if possible. मतलब इस label में part submission warranty submit होगा, ये एक format होता है, part submission warranty की, वो submit होगा और appearance approval report submit होता है, जो दूसरा label है, उसमें होता है, part submission warranty with product sample and limited supporting data, इसमें part submission warranty का format आप submit करेंगे, और product का sample, जो आपका product develop कर रहे हैं, उसका sample आप customer को देंगे, और कुछ limited supporting data, वो भी customer के पास submit करने की ज़रत होती है, दोस्तों, जो दीसरा label है, उसमें क्या होता है, part submission warranty with product sample and complete supporting data, उसमें दिया जाता है customer को, ये दीसरा label है, जो चौथा label है, उसमें part submission warranty and other requirements, defined by customer, जो customer के अधर requirement होती है, उसको submit किया जाता है, जो label 5 है, उसमें part submission warranty with product sample and complete supporting data, available at the manufacturing location at supplier end, मतलब कि supplier end पे ये सारे data, जहां पे part produce हो रहा है, वहां पे customer की एक बार visit होती है, वो सारे data को review करते हैं, उसके बाद action लेते हैं, तो ये 5 label हैं दोस्तों, अब हम लोग बात करते हैं कि जो PPF के 18 element होते हैं, उसके बारे में बात करते हैं, उसके बारे में मैं deep में तो नहीं जाओंगा, बस आपको बता दूँगा, simple सा, क्योंकि वो अपने आप में एक topic रखते हैं, वो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं आप लोग को उसके बारे में बस उसके definition बता दूँगा, हो सके तो उसके format भी आपको दिखा दूँगा, तो चलिए उसके बारे में बात करते हैं, दोस्तों जो पहला document है, पहल से इसको करना है, दूसरा होता है, authorized engineering change document, मतलब कि इसको ECN भी बोलते है, engineering change note, अगर कोई भी change होता है, तो इसको submit किया जाता है, तीसरा होता है, customer engineering approval, इसमें क्या होता है कि एक trial किया जाता है, customer के यहाँ पे, जिसकी ज़रत PPAP से पहले customer के पास भेजने के लिए किया जाता है चौथा होता है, design FMEA, design failure mode and effect analysis भी बोलते हैं इसको, इसमें design के failure mode को analyze किया जाता है, कि कहाँ पे आपके design में failure है, जो 5 नमबर है, वो है, PFD जिसको process flow diagram भी बोलते हैं, आपके process का sequence किस तरीके से flow कर रहा है, इसमें वो दरसाया जाता है, जो 6 नमबर है, वो है PFMEA, जिसको process failure mode and effect analysis भी बोलते हैं, इसमें process के failure को describe किया जाता है, इसमें RPM नमबर को measure किया जाता है, कि process में failure किस तरीके से आ रहा है, उसके बारे में इसमें discuss किया जाता है, जो 7 नमबर element है, वो है control plan, control plan वो होता है, जैसे जो आपके process का sequence है, उसके उपर बनाया जाता है, कि आपके process किस तरीके से करेंगे, उसमें क्या क्या instrument ही हो जोंगे, क्या parameter होंगे, उन सब को control किया जाता है, control plan के थूरूर, आठवा element है, a message, इसको a message बोलते है, measurement system analysis, इसमें हम जो measurement के error होते हैं, उसको identify करते हैं, और जो 9 नमबर है, वो dimensional result होता है, dimensional analysis बोलते हैं इसको, जिसमें कि जो भी आपके product की time answer है, जो भी drawing में measure की जाती है, दिया हुआ है, उसको एक list बनाई जाती है, उसके specification को दिखाया जाता है, उसके inspection की जाती है, दसवा है record of materials, ग्यारा नमबर है initial process study, जिसको हम लोग SPC भी बोलते हैं, SPC के उपर मैंने वीडियो बना रखी, आप लोग उसको देख करके वहाँ से समाज सकते हैं, बारा नमबर है qualified laboratory document, इसमें क्या करते हैं कि जो document होती है, lab के तुरू उसकी testing की जो कुछ भी record होते हैं, उसको दिखाया जाता है, so किया जाता है, customer को submit किया जाता है, तेरा नमबर है appearance approval report, चौदा नमबर है sample production part, एक sample तयार किया जाता है, अप customer को submit किया जाता है, जो drawing के अनुसार आप part बनाते हैं, एक sample के तोर पे बनाते हैं, उसको दिखाया जाता है कि हम इस तरीके से part को बनाएंगे, पंदरा नमबर है master sample, फिर उसके बाद कुछ sample को हम लोग customer से approve करवा लेते हैं, और उसको फिर हम लोग master sample को लिख देते हैं, कह सदार पर उसको master sample को त्यार किया जाता है, जिसको की customer approve करके देता है, सुलना नमबर है checking ads, आपके जो product है, उसमें checking के क्या-क्या parameter है, जिसको आप inspection करेंगे, कौन-कौन से checking के list है, आपकी drawing में measurable, जिसको आप लोग product बनने के बाद measure करेंगे, सतरा नमबर है customer is specific requirement, अठारा न बारे में मैंने पहले ही आपको इसके उपर बता दिया है कि इसके 5 level होते है, submission level, जिसको की customer के यहाँ पर submit किया जाता है, तो दोस्तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मैंने आप लोगों को समझाने के कोसिज किया, interview point of view से, कि PPAP क्या होते है, इसका benefit क्या है, इसको कौन-क धन्यवाद